नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। Sanskriti IAS के सरकारी योजना एवं कार्यक्रम सीरीज में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज के अंतर्गत आज के एपिसोड में हम जिस विषय की चर्चा करने वाले हैं वो है एक प्लेटफॉर्म। ये प्लेटफॉर्म किससे जुड़ता है? तो ये वायु गुणवत्ता से संबंधित एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है जिसकी हम चर्चा करने वाले हैं। आखिर ये प्लेटफॉर्म है क्या? तो ये प्लेटफॉर्म है वायु गुणवत्ता प्रबंधन एक्सचेंज प्लेटफॉर्म। तो इसी प्लेटफॉर्म की चर्चा करेंगे कि आखिर किस उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है, आखिर इसकी विशेषताएं क्या है, इसका महत्व क्या है, इसका लाभ क्या है, ये सारे विषय होंगे जिन पर आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे। चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर ये जो वायु गुणवत्ता प्रबंधन एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है ये न्यूज में क्यों है, क्यों चर्चाओं में है। तो थोड़ा सा एक न्यूज आर्टिकल लेते हैं, इसके आधार पर हम विश्लेषण करेंगे। न्यूज आर्टिकल क्या है? तो new air quality management platform to support global clean air action, ये न्यूज है। और इसी कारण से देखें तो एक बार फिर से ये जो प्लेटफॉर्म है ये चर्चा का विषय बना हुआ है। बात करें तो वैश्विक जो स्वच्छ वायु कार्रवाई है उसका समर्थन करने के लिए खास तौर पे ये नया कह सकते हैं कि वायु जो गुणवत्ता प्रबंधन कह सकते हैं मंच है, जो प्लेटफॉर्म है, इसे लॉन्च किया गया है। क्योंकि हाल ही में जलवायु और स्वच्छ वायु गठबंधन ने वायु गुणवत्ता प्रबंधन एक्सचेंज प्लेटफॉर्म को विकसित किया, इसे डेवलप किया है और अब इसे ये लॉन्च कर रहा है और इसी कारण से इस प्लेटफॉर्म की चर्चा हो रही है। तो इसमें एक महत्वपूर्ण बात ये हो गई कि आखिर इस मंच को किसने विकसित किया है, कौन इसे लॉन्च कर रहा है। तो देखिए जलवायु और स्वच्छ वायु जो गठबंधन है यही इसे लॉन्च कर रहा है, यही इसे विकसित किया है। तो ये हमने देख लिया। अब इसके साथ थोड़ा सा हम बात कर लेंगे इससे जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण बातें हैं उन पर हम चर्चा कर लेते हैं कि वायु गुणवत्ता प्रबंधन जो एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है आखिर ये है क्या। जैसे अगर बात करें तो पिछले कुछ समय ही एक न्यूज आई थी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे दुनिया के जो देश हैं, अगर उन देशों की चर्चा करें तो प्रदूषण प्रबंधन या प्रदूषण से संबंधित जो विभिन्न समस्याएं हैं उनके निवारण के लिए, उसमें सुधार के लिए, उनसे प्रबंधन से संबंधित एक आंकड़ा जारी किया गया था। कह सकते हैं कि एक लिस्ट आई थी, एक रिपोर्ट आई थी जिसमें ये कहा गया था कि दुनिया में खास तौर पे अगर बात करें तो जो भारत है वो बांग्लादेश के बाद दूसरे नंबर पे आता है जिसने अपने देश में क्या किया है, अपने यहाँ जो प्रदूषण से संबंधित जो समस्याएं हैं उनमें सबसे अधिक सुधार किया है। और ख़ास तौर पे ये जो सुधार है ये विश्व स्वास्थ्य जो संगठन है, जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, जिसने खास तौर पे कुछ मानक तय किए हैं, जिसमें अगर प्रदूषण की बात करें तो उसमें एक, एक कह सकते हैं यूनिट है, एक खंड है, वो है वायु गुणवत्ता से संबंधित जो मानक डब्ल्यू एच ओ ने तय किए हैं। उस संदर्भ में भी भारत में खास तौर पे क्या है कि सुधार प्रबंधन या कह सकते हैं कि अपने देश में जो विभिन्न जटिलताएं थी उन पर भारत सरकार ने खास तौर पे काम किया, जिसके परिणाम अब देखने को मिल रहे हैं, जिसके आधार पर इस रिपोर्ट में ये कहा गया था कि भारतीयों की जो उम्र है वो जो वास्तविक जो प्रेजेंट जो अवस्थितियां थी, जो स्थिति थी, उसके अनुसार अब बढ़ चुकी है, जिसके कारण से विश्व स्तर पे भारत की प्रशंसा भी हुई। तो उसका संबंध आज के इस मंच से हो जाता है, क्योंकि अगर बात करें तो वायु जो गुणवत्ता प्रबंधन एक्सचेंज जो प्लेटफॉर्म है ये एक ऐसा मंच है जो डब्ल्यू एच ओ के जो वायु गुणवत्ता दिशा निर्देश है, जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है, इसने खास तौर पे air quality से संबंधित कुछ खास मानक तय किए हैं कि आखिर जो air quality है वो किस लेवल पे होनी चाहिए, उसके अलग-अलग मानक तय किए हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए वो जो गाइडलाइन है, वो जो दिशा निर्देश है, उसके जो लक्ष्य है, उसको पूरा करने के लिए प्रस्तावित नवीनतम वायु गुणवत्ता प्रबंधन मार्गदर्शन और उपकरण प्रदान करने के लिए खास तौर पे ये सरकार ने इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। तो देखिए, अगर बात करें कि किस उद्देश्य से, तो देखिए जो डब्ल्यू एच ओ है उसने जो वायु गुणवत्ता air quality से संबंधित जो स्टैंडर्ड तय किए हैं, जो मानक तय किए हैं, जो गाइडलाइंस जारी की है, उसको पूरा करने के लिए, उन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए खास तौर पे ये नया वायु गुणवत्ता प्रबंधन जो मार्गदर्शन या कह सकते हैं ये जो उपकरण है वो इसको पूरा करेगा। और इसीलिए कहें तो ये जो प्लेटफॉर्म है इसे लॉन्च किया गया, इसलिए ये खास तौर पे चर्चा का विषय बना हुआ है। तो ये हमने देख लिया। अब इसके साथ ही अगर हम बात करें जो मूल इसके वायु गुणवत्ता प्रबंधन एक्सचेंज के जो उद्देश्य होंगे, अगर उद्देश्यों में बात करें तो मूल तौर पे इसे इस वर्ष क्या है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा में पारित जो प्रस्ताव है उसके प्रत्युत्तर में विकसित किया गया है। खास तौर पे देखें तो वैश्विक स्तर पे, ग्लोबल लेवल पे जो वायु गुणवत्ता है उसमें सुधार करने के लिए जो क्षेत्रीय सहयोग है, कह सकते हैं कि उनको, उन सहयोगों को प्राप्त करने के लिए वहाँ जो कार्रवाई है उसको और प्रोत्साहित करने के लिए, उसे बढ़ाने के लिए खास तौर पे कहें तो इस उद्देश्य के साथ इस प्लेटफॉर्म को विकसित भी किया गया है।
और लॉन्च भी किया गया, क्योंकि भारत में देखें तो कुछ जगहों पर प्रदूषण से संबंधित बहुत सुधार हुए हैं। जैसे अगर खास तौर पे अगर air quality से संबंधित देखें, जैसे दुनिया में तो अलग-अलग स्तर पे सुधार हो ही रही है, लेकिन भारत में देखें तो अभी क्या है कि क्षेत्रीय असमानता देखने को मिलती है पर्यावरण सुधार को लेकर, वायु प्रदूषण सुधार को लेकर। और इसी के स्तर पे देखें तो जो क्षेत्रीय असमानता है उसको दूर करने के लिए वहाँ पर कहें तो प्रदूषण से संबंधित जो सुधार है, उससे संबंधित जो कार्रवाई है, उसे और प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से इस मंच को लॉन्च किया गया है। अब थोड़ा सा इस प्लेटफॉर्म के महत्व की चर्चा कर लेते हैं कि आखिर इसका क्या लाभ होगा। तो देखिए, अगर लाभों की बात करें, महत्व की बात करें तो वायु गुणवत्ता प्रबंधन जो क्षमता अंतराल है उसको दूर करने में हमें मदद मिलेगी। कहने का मतलब क्या है कि अलग-अलग क्षेत्रीय स्तर पे जो air quality मैनेजमेंट से संबंधित जो कैपेसिटी है उसको दूर करने में मदद मिलेगी इस प्लेटफॉर्म के द्वारा। और इससे क्या है कि एक समान लेवल पे ये विकास प्रबंधन हो सकता है। और ये क्या है कि इस मदद के साथ क्या है कि विशेष रूप से प्रमुख विषय होंगे, जैसे क्यूरेटेड जो मार्गदर्शन है उसके साथ क्या है कि वायु गुणवत्ता की जो निगरानी है, ये क्या होगा कि सभी जगहों पर विशेष तौर पे ये की जा सकती है। उससे संबंधित जो रिपोर्ट होंगे, जो आंकड़े होंगे, ये इस प्लेटफॉर्म पर दर्ज होंगे। इसके अलावा जो लिस्टिंग की जाती है वो भी किया जा सकता है। और अलग-अलग क्षेत्रों में जो वायु गुणवत्ता है उसका मानव स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, उस प्रभावों को भी कह सकते हैं कि स्पष्ट करने में या कह सकते हैं कि उनका आकलन करने के बारे में जो जानकारी है वो प्राप्त हो पाएगी। यही नहीं, जो डिसीजन मेकर है, निर्णयकर्ता है, उनको वायु गुणवत्ता के प्रभाव की बेस्ट या और कह सकते हैं कि सटीक जो जानकारी है, पूर्ण जो तस्वीर है वो प्राप्त होगी, जिससे क्या होगा कि आने वाले समय में उस क्षेत्र के लिए आखिर क्या प्रबंधन किया जाना चाहिए, ये डिसीजन मेकर जो होंगे वो कर पाएंगे। जिससे क्या होगा कि पूरे देश में जो वायु गुणवत्ता से संबंधित जो जटिलताएं हैं, जो असमानताएं हैं, जो समस्याएं हैं, उनको दूर करने में मदद मिलेगी। तो ये बात कही गई है। ऐसा ही नहीं, कुछ ऐसी नीतियां भी बनाई जा सकेंगी जिसके आधार पर वैश्विक स्तर पे जो सार्वजनिक स्वास्थ्य आवश्यकताएं हैं उनको खास तौर पे स्पष्ट रूप से दर्शाया जा सकेगा। और ये जो मंच होगा, ये जो प्लेटफॉर्म होगा, ये क्षेत्रीय और उप क्षेत्रीय समुदायों को वायु गुणवत्ता प्रबंधन की विशेषताओं के बारे में ज्ञान का आदान प्रदान करने की सुविधा भी प्रदान करेगा। ये इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है, क्योंकि इससे क्या होगा कि अलग-अलग जो क्षेत्र हैं उनसे संबंधित जो कह सकते हैं कि वहां पर जो मैनेजमेंट किया जाता है, अगर वो सक्सेस होता है तो वो जो आंकड़े होंगे, वो जो तरीका होगा, वो क्या करेगा, दूसरे क्षेत्र के साथ शेयर किया जाएगा, ताकि अगर वो सफल तरीका है, वो सफल प्रबंधन नीति है तो उसे दूसरे क्षेत्रों में भी लागू किया जा सके, तो ये बात कही गई है। अब इससे जुड़ा हुआ एक और तथ्य जो आपको जानना चाहिए वो है जलवायु एवं स्वच्छ वायु गठबंधन, ये जिसने इसे लॉन्च किया है, थोड़ा सा इसके बारे में भी देख लेंगे कि आखिर इसकी स्थापना कब की गई थी। तो इसकी स्थापना कब की गई थी? तो वर्ष 2012 में की गई थी। इसका जो आयोजन है वो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण जो कार्यक्रम है यूएनईपी, इसके अंतर्गत किया गया था। अगर इसके सदस्य देशों की बात करें जो इसके मेंबर हैं कौन है, तो इसमें देखिए 160 देशों से अधिक जो सरकारें हैं, जो देशों के गवर्नमेंट है वो इसकी सदस्य है। इसके अलावा बहुत सारी जो अंतर सरकारी जो संगठन है वो भी इसमें शामिल है। गैर सरकारी जो संगठन है, जो एनजीओज हैं, वो भी अपनी स्वैच्छिक साझेदारी इसमें प्रस्तुत करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे कह सकते हैं कि ऐसी वित्तीय या ऐसी स्वैच्छिक संस्थाएं हैं जो इसकी सदस्य है। तो ये हमने देख लिया इस तरह से कि आखिर ये है क्या। अब इसमें अगर हम बात करें कि जो जलवायु एवं स्वच्छ वायु गठबंधन है, आखिर इसका कार्य क्या होता है, इसका फंक्शन क्या है, ये करता क्या है, तो देखिए यह शक्तिशाली है लेकिन अल्पकालिक जलवायु जो प्रदूषक है, जैसे मीथेन है, ब्लैक कार्बन है, हाइड्रोफ्लोरो जो कार्बन है, एचएफसी जिसे हम बोलते हैं, ट्रोपोस्फेरिक जो ओजोन है उसको कम करने का ये काम करता है। जो जलवायु परिवर्तन, जो climate change है और जो वायु प्रदूषक है, दोनों को जो ये बढ़ावा देते हैं, खास तौर पे वैश्विक स्तर पे इन्हें कम करने का जो दायित्व है ये निभाता है जलवायु एवं वायु गठबंधन। तो ये इसका कार्य है। इसके अलावा अगर बात करें कि मूल रूप से आखिर इसे स्थापित करने का मूल उद्देश्य क्या है, तो देखिए महत्वाकांक्षी जो एजेंडा है उसको निर्धारित करना और देशों और क्षेत्रों के भीतर लक्षित जो सम्मन कार्रवाइयां हैं उनके साथ इसे जोड़कर प्रभावी रूप से लागू करना खास तौर पे इस गठबंधन का उद्देश्य है। तो ये हमने देख लिया। अब इसके साथ इस पर एक प्रश्न भी देख लेते हैं आज की चर्चा पर। अगर प्रश्न की बात करें तो ये है, जलवायु एवं स्वच्छ वायु गठबंधन की जो स्थापना है वो किस वर्ष में हुई थी? वर्ष 2010, वर्ष 2015, वर्ष 2012 और वर्ष 2020। तो इस तरह से हमने बात कर ली कि आखिर ये जो प्लेटफॉर्म है ये क्यों चर्चा में है, आखिर इसके क्या उद्देश्य हैं जिसको ध्यान में रखते हुए इसे विकसित किया गया है, इसे लॉन्च किया गया है, इसके क्या महत्व है और इससे जुड़ी हुई जो जानकारी थी उस पर हमने चर्चा कर ली। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए कार्यक्रम के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।